नूर जहां यानी सत्रवी सदी की भारत की सबसे ताकतवर महिला नूर जहां ने विशाल मगल सामराज्य को चलाने में अभूत पूर्व भूमी का निभाई थी इतिहासकार रूपी लाल बता रही है कि मौजूदा वक्त में हमें इतिहास में नूर जहां के नेत्रित्र की एहमियत समझने की जरूरत क्यों है सोलवी सदी की शुरूआत में भारत में सत्ता स्थापित करने वाले मौजलों ने भारतिय उप महाधवीब के एक बड़े हिस्से पर तीन सौ साल से ज्यादा समय तक शासन किया ये भारत के सबसे बड़े और सबसे ताकतवर राजवन्शों में से एक था मौगल काल में कई शासक रहे जिन्होंने इस महाधवीब पर शासन किया नूर जहां उनमें से एक थी नूर जहां कला, संस्कृती और स्थापते कला की संगरक्षत थी उन्होंने एक से बढ़कर शांदार शहर, भव्वे महल, मस्जिद और मकबरे बनवाए शायद यही वज़े है कि नूर जहां भारत, पाकिस्तान और बांगलादेश के लोक साहिते में जिन्दा हैं नूर जहां की कहानिया उत्तर भारत के आगरा और उत्तर पाकिस्तान के घरों और एतिहासिक इमारतों में सुनाई जाती है आगरा और लाहौर मगल शासन के दोरान दो प्रमुक शहर थे खासका नूर जहां के वक्त में इन शहरों के बड़े बज़र्ग टूरिस्ट गाइड और इतिहास के जानने वाले नूर जहां की कहनिया सुनाते हैं कि कैसे वो और जहांगीर एक दूसरे से प्यार करने लगे और कैसे नूर जहां ने एक आदम खोर बाग को शिकार करके गाउं को बचाया वो बताते हैं कि किस तरह नूर जहां ने हाथी पर बैठे बैठे उस आदम खोर बाग पर गोली चलाई वैसे तो लोगों ने नूर जहां के रोमान्स और उनकी बहादुरी के एक से सुन रखे हैं लेकिन उनकी राजनीतिक कुशागरता और महत्वकांग्शाओं के बारे में कम ही लोग जानते हैं नूर जहां एक आकरशक महिला थी जिन्होंने तमाम अरचनों का सामना करते हुए मोगल शासन की कमान समाली वो महान कवीत्री थी उन्हें शिकार करने में महारत हासिल थी और वो स्थापते कला में नए नए प्रयोग करने की शौकीन थी नूर जहां ने आगरा में अपने माता-पिता के मगबरे का डिजाइन तयार किया ताज महल की डिजाइन भी इसी से प्रिरित है वो पुरुशों के दबदबे वाली दुनिया में एक शानदार निता बन कर उबनी दिल्चस बात यह है कि नूर जहां शाही परिवार से तालुक नहीं रखती थी इसके पीछे नूर जहां के पालन पोशन उनके आसपास मौजूद उत्साह बढ़ाने वाले लोग जहांगीर के साथ उनके करीबी रिष्टे और उनकी महतवकांख्शाओं का बड़ा योगदान है नूर जहां का जन 1577 के करीब कंधार यानि आज के आफगानिस्तान में हुआ था उनके माता पिता फार्सी थे जिनोंने सफवी शासन में बढ़ती असाहिशनुता की वजह से इरान छोड़कर कंधार में शरन ली थी उस वक्त अरब और फारस के निवासी भारत को अलहिंद कहते थे जिसकी संस्कृती समरिद और सहिशनु थी अलहिंद में अलग-अलग धर्मों, रिती रिवाजों और विचारों के लोगों के एक साथ शांती से रहने की सुईदा थी नूर जहां अलग-अलग तरह की संस्कृतियों और रिती रिवाजों में पली बढ़ी उनकी पहली शादी 1594 में मोगल सरकार के एक पूर्व सिख सरकारी अधिकारी से हुई इसके बाद वो बंगाल चली गई जो उस वक्त पूर्वी भारत का एक संपन राजिय था वहीं उन्होंने अपनी कलौती संतान को जन दिया बाद में नूर जहां के पती पर जहांगीर के खिलाफ शनयंत रचने के आरोप लगे तब जहांगीर ने बंगाल के गवर्नर को नूर जहां के पती को आगरा में अपने शाही धरबार में लाने का आदेश दिया लेकिन नूर जहां के पती गवर्नर के आदमियों के साथ युद्ध में मारे गए पती की मौत के बाद विद्वा नूर जहां को जहांगीर के महल में शरण दी गई वहां की बाकी महिलाएं नूर जहां की मुरीद हो गई साल 1611 में नूर जहांगीर की शादी हो गई जहांगीर ने नूर जहां की एक तस्वीर भी बनाई। उस तस्वीर में उन्होंने नूर जहां को एक समवेदन शील साथी, खयाल रखने वाली बहतरीन महिला, कुशल सलहकार, चतुर शिकारी, कूट नीतिग्य और कला की प्रशंसक के तौर पर चितरित किया है। नूर जहां से बहुत प्यार भी करते थे, लेकिन नूर जहां के सत्वालने की वज़ा ये नहीं थी। नूर जहां और जहांगीर एक दूसरे के पूरक थे। जहांगीर अपनी पत्नी की तरक्की और बढ़ते प्रभाव से कभी असहज नहीं हुए। जहांगीर से शादी के क कुछ ही वक्त बाद नूर जहां ने अपना पहला शाही फर्मान जारी किया था जिसमें कर्मचारियों के जमीन की सुरक्षा की बात कही गई थी। इस फर्मान पर उनके दस्खत थे नूर जहां बादशाह बेगम। इससे पता चलता है कि नूर जहां की ताकत कैसे बढ़ रही थी। साल 1617 में चांदी के सिक्के जारी किये गए जिन पर जहांगीर के बगल में नूर जहां का नाम छपा था। अदालत के अभी लेखक, विदेशी, राजनई, व्यापारी और महमानों ने भी नूर जहां के खास दरजे को पहचानना शुरू कर दिया। अदालत के एक दरबारी ने एक घटना का वर्णन किया है जब नूर जहां ने उस शाही बरामदे में आकर सब को चौंका दिया जो सिर्फ पूरुशों के लिए आरक्षित था। रूडी वादी परमपराओं के खिलाफ नूर जहां का ये एक मात्र प्रतिरोध नहीं था। फिर चाहे वो शिकार करना हो, शाही फर्मान और सिक्के जारी करना हो, सरजनी की मारतों का डिजाइन तयार करना हो, गरीब औरतों की मदद के लिए नए फैसले लेने हो, या का नाम लोगों की कलपना और इतिहास में हमेशा के लिए दर्ज हो गया।